हलो माई दियर फ्रेंड्स वेलकम बैक तो दिस न्यूज शेशन गाईज आप सभी स्टूदेंट्स का एगवार फिस्टेस प्लाटफॉर्म में स्वागत है आज हम लोग जई मेंस 2021 जुलाई एटम्ट के मैट्रीसेस और डेटमिनेंट्स के जितने भी कोश्चन से बच्चो उसको वन वाई वन करके इस सेशन में डिसकस करेंगे तो अभी तक हम लोग ने जई मेंस 2021 जुलाई एटम्ट फेवररी एटम्ट एंड मार्च एटम्ट के डिफरेंट टॉपिक्स के पीवाई क्यूस के वीडियो सुलूशन अपलोड किये हुए हैं आप प्लेलिस्ट में जाके उसको चेक कर सकते हैं तो बच्चों यह जो सेशन में डिफिकल्ट नहीं होते हैं तो चलिए बच्चों सेशन को स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास जो फॉर्स्ट कोश्चन है आपके सामने ठीक है let s equal to एक s set of matrices है वो इस तरह से दिया हुआ है ठीक है s के अंदर में एक set of matrices है वो इस तरह से दिया हुआ है आप देखो कि उसमें small n belongs to natural number और जो एक matrices का relation satisfy हो रहा है जीरो आई वन जीरो तूदी पावर एन ए बी सी डी यह किसके बराबर हो रहा है यह ABCD के बराबर हो रहा है और ABCD जो है वह आपका कैसा है रियल नंबर है तो यह बोला जा रहा है then the number of two digit number in the set of s is यानि यह जो n है आपको n का value बताना है ठीक है n का value बताना है यह कौन से n के लिए यह relation hold हो रहा है और वह इसे n बताना है जो कि two digits के हो कितने digit के हो two digits के यानि n जो होगा बहुत सारा हो सकता है one digit का भी हो सकता है two digit का भी हो सकता है n का value और three digit का भी हो सकता है तो आपको basically two digits के n बताने कितने होंगे जो इस relation को hold होंगे और यहाँ पर में जो है a, b, c, d belongs to r तो सबसे पहले यह जो relation है इसको ध्यान से देखिए यह जो relation दिया हुआ है matrices में 0, i, 1, 0, n, a, b, c, d equal to a, b, c, d आप एक बात notice करो यहाँ पर में यह जो matrices है माल लो इसको कर x माल ले और यह वाला identity matrix अगर होगा 0, i, 1, 0 to the power n तो i into x यह फिर से क्या हो जाता है x के बराबर हो जाता है इसका मतलब क्या हो रहा है कि आपको यह जो matrices है 0, i, 1, 0 to the power n इसका value कितने के बराबर होना चाहिए identity matrix होना चाहिए 1, 0, 0, 1 तो आपको n का value चेक करना है तो जैसा कि आपको पता है कि यहां पर में iota है, iota क्या है square root of under root of minus 1 और iota आप देखो यहां पर में इसका यानि nth power करेंगे इस matrix का और उसमें क्या होगा iota disappear होना चाहिए iota क्या होना चाहिए, disappear होना चाहिए, तो एक बात बताओ iota disappear कौन से power पे होता है या तो iota power 4 पे होता है, iota power 8 पे होता है, ठीक है न, iota square पे भी होता है तो इस तरह से हम लोग यानि even power को आपको check करना है, ठीक है odd power पे नहीं जाएंगे, तो सबसे पहले n का value अगर 2 ले लेंगे suppose करो, n का value 2 ले लेंगे तो इसको multiply करो matrix को 0 i10, 0 i10, यानि अगर n का value 2 ले लेंगे, तो इसका value कितने के बराबर होगा, multiply करके ध्यान से देखो, य जिरो यह इए जिरो यह आयोटा, यानि आयोटा, यह ग्रू और याँपर में यह जिरो और यह याँपर में आयोटा, यानि n का value 2 ले ले लुटा रखने पर कितने अध्या हुआ? 1 और अगर n का value 8 रख दोगे तो आपको बापस यह वाला matrices मिल जाएगा यानि आप यह बोल दो कि अगर अगर यह वाला matrix को आपने a लिख दिया तो आप ऐसा लिख दोगे a power 8 minimum जो a का minimum value होगा a power 8 कितने के बराबर हो जाएगा 1 0 0 1 ठीक है तो जब a power 8 पर होगा तो a power 16 पर भी होगा a power 24 पर भी होगा तो ऐसे से करके 8 का multiple हो जाएगा यानि n must be multiple of 8 k where k belongs to integer n must be multiple of 8 k where k belongs to integer ठीक है तो इसमें बेसिकल लिए आपको क्या करना था कि यह जो matrix है 0 i 1 0 इसका nth power करना है यानि n times multiply करना है और n times multiply करके इसको identity matrix के बराबर equate करना या उसको value निकालना है तो identity matrix minimum n equal to 8 पर होगा फिर 16 पर होगा 24 पर होगा तो आपको बोला है कि 2 digit के कितने n होंगे तो एन का जो value होगा ठीक है ना एन क्या-क्या हो जाएगा एन का value देखो यहां पर हो जाएगा एट 16 इन कि 24 32 इन कि 40 इन 48 इन 56 इन कि 72 इन एटी एट और 96 हम टू डिजिट्स तक की बात कर रहें तो टू डिजिट्स में यह वाला नहीं होगा और इसके आगे भी क्या होगा थ्री डिजिट्स में अगर्ट हो जाएगा इन का कितने values आएंगे तेन values आएंगे यहां पर 64 भी होगा यहां पर 64 भी होगा तो टो टोटल जो एस में number of elements होंगे वो number of elements होंगे वो कितने के बराबर हो जाएगा that will be equal to 11 यहनि इस question का जो आंसर हो जाएगा number of two digit number in the set S कितने के बराबर है 11 के बराबर होंगे सो यह हमारे पास जो next question है इसमें क्या है वेसिकली आपको पी मैट्रिक्स दिया हुआ है 101 by 21 ठीक है 101 by 21 और पी पौर 50 का value आपको बताना है ठीक है पौर 50 का value बताना है तो सबसे पहले इसमें क्या होगा एक pattern generate होगा क्योंकि आपको 50 तक तो multiply आप नहीं कर सकते हो है ना तो सबसे पहले पी स्क्वेर निकाल लो तो पी स्क्वेर कितने के बराबर होगा 101 by 21 101 by 21 जब इसको value निकालेंगे हम लोग तो यह 1 यहां पर में 1 by 2 प्लस 1 by 2 यानि यह कितना हो गया यह पर 0 जीरो और यहां पर में यह वाग इसी तरह से से अगर हम लोग पी पावर 4 का value निकाले और पी निकाले यह यह थी इतियूब निकाल सकते हैं पी पावर 4 का वेलू कितना होगा ध्यान से देखो 1 0 1 1 0 1 1 तो आपको मिल रहा है ये 1 ये 1 प्लस 1 2 1 प्लस 1 2 ये 0 ये 0 और ये 0 और ये 1 इसी तरह से अगर हम लोग पी पावर 8 का वेलू निकाल लें तो फी पावर 8 का वेलू आपको मिल जाएगा 1 0 4 1 तब एक पैटन देख पारे हो पैटन ये बन रहा है आप इस तरह से चलते रहेगा है न रहेंगे पैटन देख पारे ओ कि ये तीनों एलिमेंट तो सेम रहेंगे ये तीनों एलिमेंट जो है इरेस्पेक्टिव ओपी पाव कर रहा है अगर P स्कूर्स रखा तो यह 1 बन गया सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब गा अगर यहांपर में एठ है तो हैं कितना बन गया फोर बन गया तिन लिक Also 14 सी और यह फॉस्ट ऑप्शन विल भी दा करेक्ट आंसर फॉस्ट ऑप्शन विल भी दा करेक्ट आंसर वेरी इस रोडियर हमारे पास जो नेक्स क्वेश्चन इसमें यह बोला जा रहा है कि इस एक्वेशन के एकट्रम लेट के फॉर्मेट में एक्वेशन दिया हुआ है साइन कौश्च कॉश्च कॉश्च कॉस्च साइं इक्वाल टू जीरो और माइनस पाइब भाई-फॉर से 4-5 की बिछ में इस्का क्या बताना है Northern Combine ज़से इस इससेनी को भी your देंट को भी expend्स नहीं करना यह क्योंक्त कर दोगे तो काफी लंबा चला जाएगा इसमें क्या करनाए पहलिप्रलप्रन देंट को बहुत ईजीली लग जैगा कैसे लगे निकल जाएगा टो एक और चीज़ हम लोग कर सकते हैं अरटु के जगई यह कर सकते हैं ऑर्टु के जगह कॉस माइनस डिरो सांइन माइनस कोस जय घुल तो एजीली कंवर्ट हो जगा R2 minus R3 ठीक है तो क्या हो जाएगा यहां पर हो जाएगा Sine X minus Cos X यह Cos X minus Sine X और यह 0 और यहां पर मैं Cos minus Cos 0 यहां पर मैं Sine X minus Cos X यहां पर मैं Cos X minus Sine X और यहां पर आएगा Cos X Cos X और Sine X equal to 0 ठीक है अब देखों यहां से ध्यान से आपको क्या-क्या आपको जो कॉमन आएगा एक तरफ Sine X minus Cos X आएगा यहां पर भी Sine X minus Cos X आएगा तो दो बार आएगा Sine X minus Cos X यानि आप लिख दोगे Sine X minus Cos X का होल स्कूर और जो डिटर्मिनेंट आपको बचेगा यहां पर मैं कितना बचेगा 1-1 0 1-1 0 यहां पर मैं 0 1 1 1 0 1-1 और यहां पर में cos x cos x sin x ये equal to 0 अब इसको जब expand कर देंगे इसको expand करोगे तो यहां पर कितना हो जाएगा देखो ये हो जाएगा sin x plus dong 1 into sin x plus cos x यानि 1 into sin x plus cos x यानि यहाँ पर मैं आ जाएगा sin x minus cos x का whole square whole bracket यह sin x plus cos x sin x plus cos x यहाँ पर minus minus plus 1 plus 1 into plus 1 into यह हो जाएगा plus cos x plus cos x equal to 0 अब यहाँ से ध्यान से देखो आपको minus pi by 4 to pi by 4 है that means आप यह बोल सकते हो कि 10 x का जो value होगा इस region में यह आपको minus 1, 2 कितना होगा 1 और यहाँ पर यह वाला जो term होगा sin x plus 2 cos x यानि एक factor तो आपको मिल गया sin x minus cos x whole square into sin x plus 2 cos x sin x plus 2 cos x equal to 0 तो यहाँ पर में आपको 2 factor मिल रहा है एक तो मिला आपको sin x minus cos x equal to 0 जिसके roots होगे अब दूसरा factor क्या मिला आपको मिला sin x plus 2 cos x equal to 0 यह 0 के बराबर नहीं होगा क्यों? क्योंकि इसके लिए 10 x का वेलो कितना हो जाएगा? minus 2 इसके लिए 10 x का वेलो कितना होगा? minus 2 होगा? तो क्योंकि possible नहीं है क्योंकि इस region में 10 x का वेलो कितने के बराबर है? minus 1 और 1 के बीच में है तो यह वाला से कोई solution नहीं मिलेगा तेकिन इससे solution मिलेगा sin x minus cos x equal to 0 यानि आपको मिल जाएगा 10 x equal to 1 और minus 5 by 4 से 5 by 4 के बीच में 10 x equal to 1 एक ही वेलो पर होगा 5 by 4 यानि x equal to 5 by 4 इसका आंसर हो जाएगा और जब x equal to 5 by 4 आंसर होगा यानि क्या पुछा है? कि number of आपको क्या पुछा है? number of real roots पुछा है बच्चो तो number of real roots कितना हो जाएगा? one real root हो जाएगा या March attempt में इस तरह के question almost similar question आया हुआ है ठीक है? अब हम भी इसी तरह का concept आपको लगाना था तो चलो हम लोग next question में आते हैं बच्चो तो यह हमारे पास जो next question है इसमें एक matrix दिया हुआ है matrix A 1, 2, minus 1, 4, 2 into 2 order का matrix है और A inverse का value दिया हुआ है alpha into identity matrix plus beta into A जिसमें identity matrix कितने order का है? 2 into 2 order का है alpha beta क्या है? real number है यानि alpha को multiply कर रहे है identity matrix और beta को A से तो आपको 4 alpha minus beta का value बताना है तो सबसे पहले क्या करो A inverse निकालो A inverse निकालना बहुत असान है A inverse क्लिक या करेंगे? 1 by mod of A into adjoint of A आपको लिखना पड़ेगा adjoint of A divide by mod of A और adjoint के लिए क्या करते हैं? क्यों transpose co-factor matrix से उसका transpose ले लेते हैं सबसे पहले mod A तो 4 plus 2 कितना होगा? 1 by 6 और जो co-factor matrix होगा उसका transpose लेना है तो co-factor matrix में 4 और 1 interchange हो गया ठीक है? यहाँ पर मैं आ जाएगा minus, यहाँ पर आ जाएगा 1 और यहाँ पर कितना आएगा? minus 2 ठीक है? और इसका क्या ले लेंगे? transpose ले लेंगे इसका transpose ले लेंगे तो you will get 1 by 6 into 4, 1 minus 2, 1 आज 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 इसको expand करेंगे तो यह हो जाएगा 2 by 3 minus 1 by 3 2 by 3 minus 1 by 3 1 by 6 और 1 by 6 तो यह आपको A inverse का value आ गया अब जब A inverse का value आ गया तो इसको यहाँ पर वापस रख देते हैं तो कितना होगा? और इसको 2 by 3 minus 1 by 3 1 by 6 1 by 6 equal to यहाँ से देखना है alpha into I जब I को multiply करेंगे तो 1 वाला element alpha हो जाएगा 0 वाला थाज़ इस जीरो रहेगा तो 0 alpha plus beta into A यानि इसमें beta multiply कर देंगे तो beta multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा? plus beta 2 beta minus beta और 4 beta अब इन दोनों को add कर दो और add करके इधर से क्या करना है? compare करना है इधर से क्या करना है? compare करना है तो compare कैसे करेंगे? ध्यान से देखिए यहाँ पर मैं alpha plus beta equals 2 by 3 तो यहाँ से आ गया alpha plus beta equal to 2 by 3 और यहाँ से कितना हो जाएगा? minus beta plus 0 minus beta plus 0 minus beta plus 0 equal to 1 by 6 यानि minus beta equal to 1 by 6 बाकी को compare करने का जुरूरत नहीं है तो बीटा का वेलू कितना हो जाएगा यहां पर में आलफा का वेलू कितना हो जाएगा यहां पर में यहां पर में 6 हो जाएगा यानि 5 by 6 और बीटा का minus 1 by 6 यानि minus minus plus 1 by 6 यानि 6 by 6 यानि 4 यानि यह जो question है इसका answer आजाएगा 4 ठीक है इस question का answer आएगा 4 और बहुत ज़्यादा difficult सवाल नहीं है इसमें basically थोड़ा सा calculation आपको करना है और बहुत ज़्यादा calculation भी है नहीं तो इस question का answer आगया 4th option जो है 4th correct answer यानि 4th option भी है और 4 is the correct answer तो चलो हम लोग next question में आते हैं बच्चो सो डियर हमारे पास जो next question है यह properties of properties of matrices and determinants पर बेस्ट है ठीक है properties of matrices of determinant पर बेस्ट है question क्या है let a and b are two three into three real matrices such that a square minus b square is invertable matrix if a power five equal to b power five and a cube b square equal to a square b cube then the value of the determinant a q plus b q is equal to तो सबसे पहले क्या दिया हुआ है a एक matrix दिया हुआ बच्चो 3 into 3 का और b b एक matrix दिया हुआ है 3 into 3 का और आपको बोला जा रहा है कि a square minus b square invertable matrix है यानि अगर हम लोग एक matrix x लिख दें इसको लिख दें है a square minus b square और यह matrix कैसा matrix है इनवर्टीवल इनवर्टीवल matrix तो जब यह invertible matrix है तो जाब यह invertible matrix है एक मिन्स इसका determinant mod of x not equal to 0 mod of x कितने के बडराबर होगा not equal to 0 यह कंडिशन आपको पता होना चाहिए ठीक है और आपको दिया हुआ है क्या आपको दिया हुआ है a power 5 equal to b power 5 and though relation the i power 5 equal to b power 5 and aq b square equal to a square bq तो आपको किसका determinant बताना है यह जो aq plus bq है matrix इसका determinant का value आपको बताना है तो सबसे पहले क्या करो यहां पर मैं a power 5 equal to b power 5 and aq b square equal to a square bq तो इन दोनों को subtract कर दो इन दोनों को क्या कर दो आप subtract कर दो अगा दो matrix 6 का equation subtract addition कर सकते हैं इसको subtract कर देंगे तो कितना होगा left hand side में हो जाएगा a power 5 minus aq b square right hand side में आ जाएगा b power 5 minus a square bq अब ध्यान से देखो यहां पर में यहां से ध्यान से देखना है यहां से a power 3 क्या सकता है common आ जाएगा a power 3 common आ जाएगा तो यहां पर बन जाएगा a square minus b square और यहां पर में अगर हम लोग b cube common ले लेंगे b cube common ले लेंगे तो you will get b square minus a square आप जब बापस इसको उधर लेके चलेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा आपको मिल जाएगा a cube into a square minus b square और यह minus minus plus effectively आ जाएगा plus b cube into a square minus b square equal to 0 ठीक है तो यहां से a square minus b square common आ गया यहां से a square minus b square common आ गया तो a square minus b square into यहां पर हो जाएगा a cube plus b cube equal to कितना होगा 0 और इधर में क्या है यह 0 का मतलब हो गया 3 into 3 का यह क्या हो गया जीरो मैट्रिक्स 3 into 3 का जीरो मैट्रिक्स इसका मतलब क्या हो रहा है कि इसको आपने लिया है x और इसको अगर y माल ले इसको कोई y मैट्रिक्स माल ले या फिर्माद्र ue 2 एकसे के बराबर जिरो के बराबर दोनों का डिटर्मिनेंट ले लेंगे लिखोंगे मॉड़ ऑफ एकसे इंटो मॉड़ अफ वाई जो है वो किसके बराबर होगा, 0 के बराबर होगा, what is mod of y, mod of y आपको हो जाएगा, aq plus bq का mod equal to 0, यानि यह जो determinant है, यह जो determinant है, aq plus bq, इसका determinant का value कितना हो जाएगा, बच्चो, 0, यानि the value of the determinant of aq plus bq equal to 0, and कौन सा option हो जाएगा, fourth option will be the correct answer, fourth option will be the correct answer, तो basic concept लगा, basic जो properties है, matrices and determinants का वो लगाया, और यहां से solve कर लिया, इसमें बेसिकली आपको दो equation को subtract करना था, subtract करने के बाद में आपने क्या किया, उसको common निकाला, एक factor बना a square minus b square, जिसका determinant not equal to 0 है, और दूसरा factor है aq plus bq, और इसका determinant निकालना है, तो जब दो determinant का product का value 0 है, और एक non-zero है, then second determinant must be equal to 0, इसी conceptor based था, तो चलो हम लोग next question में आते हैं, बच्चो, इसमें वो उसको capital A लिखा गया है, उस matrix के जो elements है, a, b, c, d है, और ये a, b, c, d जो है, plus minus 3, plus minus 2, plus minus 1, और 0, इन elements में से ही a, b, c, d को रखना है, यानि a, b, c, d का value इसी elements में से होगा, और एक function define कर रहे है, f, m to z, z is integer, इस तरह से function define किया जा रहा है, कि f of a जो है, एक function है, determinant of a है, है न, तो f of a का value 15, यानि determinant of a का value 15 चाहिए, तो ऐसा कितना different matrices a होगा, under the condition, these elements, यानि simple आपको ये करना है, कि जो a matrix है, a, b, c, d, अगर इसका determinant लेंगे, तो determinant कितना होगा, ad minus bc, और ad minus bc को क्या करना है, आपको 15 करना है, ad minus bc को 15 करना है, और इसमें से जो a, b, c, d होगा, plus minus 3, plus minus 2, plus minus 1, plus और 0, यही elements में से आपको लेना है, तो एक बात बताओ, ad minus bc में आपको क्या करना है, तो इसमें देखो, जब आप a और d को multiply करोगे, यानि a और d का अगर multiplication करोगे, इन नम्मर में से तापको क्या क्या मिल सकता है, आपको मिलेगा, plus minus 9, ठीक है, plus minus 6, plus minus 1, plus minus 1, plus minus 3, 0, इस तरह से मिलेंगे, इसी तरह से bc में भी इसी तरह का होगा, plus minus 9, plus minus 6, plus minus 1, plus minus 3, plus minus 2 भी होगा यहाँ, ठीक है, plus minus 2 और 0, अब बता, आपको a d minus bc का value 15 चाहिए, 15 कैसे होगा, जब एक तरफ 9 हो, एक तरफ minus 6 हो, यानि एक तरफ 9 हो, एक तरफ कितना हो, minus 6 हो, और एक तरफ 6 हो, एक तरफ क्या हो, minus 9 हो, तभी आपको 15 मिलेगा, इसके अलाबा कोई और different नहीं होगा, क्यों, क्यों नहीं होगा, for example, आपने a d को अगर 12 ले लिया, और इसको आपने minus 3 ले लिया, तो ये भी 15 हो रहा है, लेकिन, क्या 12, यहां पर में multiplication से कहीं पर आएगा, आप इन number में से किसी को भी multiply करोगे, तो 12 आएगा, नहीं आएगा, इसका मतलब ये वाला possibility नहीं बनेगा, इसका मतलब है, आपको इस तरह से 2 possibility बनेगा, जब a d का value, case 1 में क्या होगा, case 1 में 1 हो जाएगा, कि a d equal to 9, and b c equal to minus 6, ठीक है, तो इसमें सबसे पहले कितने matrices होंगे, जैसे a d का value अगर 9 होगा, बच्चो, तो a d 9 होने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको a का value 3, आपको a का value 3, और d का value 3 हो जाएगा, ठीक है, या a का value, यहां पर में कितना होगा, a का value हो जाएगा, minus 3, और d का value हो जाएगा, minus 3, और यहां पर bc equal to minus 6, bc equal to minus 6, तो bc equal to minus 6 में कितना होगा, आप लिख सकते हों, यहां पर में, यहां पर में bc का value हो जाएगा, b equal to 6, b equal to 6, c equal to minus 1, b equal to minus 6, c equal to 1, ठीक है, और यह सारे condition किसमें आएगे, end में आएगे, end में आएगे, इसका मतलब है, ad 9 होना चाहिए, और bc का value भी minus 6 होना चाहिए, इसमें 2 case और बनेगा, एक तो आपको यह बन जाएगा, 3 और minus 2, यानि, जो आप एक ची देखो, यहाँ पर में, तो आपके पास आप क्या बनेगा, pair बनेगा, pair इस्तरे से बनेगा, कि for example, आपने a और d को यह लिया, तो इसके corresponding, एक यह वाला हो जाएगा, b और c, एक यह वाला bc, एक यह वाला bc, और एक यह वाला bc, यानि 4 plus, अगर आपने a औ number of matrices कितने हो जाएंगे, 8, इसी तरह से, अगर हम लोग second वाला case लेंगे, second वाला case ले लेंगे, case 2, case 2 में क्या हो जाएगा, ad equal to, ad equal to 6, और bc equal to कितना हो जाएगा, minus 9, तो इसमें भी आपको दो case बनेंगे, a और d में, 6 लेना है, यानि, आप लिखोगे, a equal to 2, d equal to 3, a equal to 3, d equal to 2, equal to minus 3, d equal to minus 2, equal to minus 2, d equal to minus 3, और bc का value कितना करना है, 9 करना है, bc का value 9 करना है, यानि इसमें दो case होंगे, 3, और c equal to minus 3, और यहाँ पर b equal to minus 3, c equal to 3, आप इसमें क्या करना होगा, फिर से, अगर आपने ये वाले set को चुना, इसके corresponding b और c वाले में 2 आएंगे, इसके corresponding b और c में किते आएंगे, 2, इसके corresponding b और c में 2, और इसके corresponding b और c में 2, यानि total 2 plus 2 plus 2, यानि 4, यानि case 2 में 4 matrices होंगे, सॉरी 8 matrices होंगे और case 1 में भी 8 matrices होंगे यानि total number of different matrices यानि total number of different matrices इसका answer हो जाएगा 8 plus 8 equal to 16. काफी अच्छा question है ठीक है तो इस तरह से आपको observe करना है और basically यह क्या है P&C का फ्रसा basic concept लगा आपको P&C का concept नहीं भी है तो भी आप इस तरह से multiply करके और case बना के solve कर सकते हैं तो यह रहा है इस question का explanation तो चलो हम लोग next question में आते हैं बच्चोंट यह हमारे पास जो next question है इसम elements 1,2,3,4,5 में से कुछ होंगे यानि B के जो elements होंगे वो इनी 5 elements में से कुछ होंगे ठीक है फिर आपको बोला जा रहा है कि the number of matrices B with entries 1,2,3,4,5 such that AB equal to BA यानि AB equal to BA hold करने वाला ऐसा B के कितने matrices होंगे इसके elements 1,2,3,4,5 में से होंगे तो आप ऐसा करो आप B matrix को assume कर लो इस तर E F G H I यानि अभी हम लोगोंने आपको 9 elements assume करना पड़ा ABCDEFGHI अब ध्यान से देखना यह जो भी ABCDEFGHI होगा यह इनी में से होगा यानि A का value हो सकता 1,2,3,4,5 हो सकता B का value 1,2,3,4,5 इस तरह से करना है तो AB equal to BA जब करेंगे हम लोग बच्चों AB equal to BA जब करेंगे तो आपक B और अगर AB को multiply करोगे तो आपको जो relation मिलेगा that will be D E F A B C और G H I आप multiply करके देख लेना इस तरह से ठीक है multiplication मैं यह नहीं कर रहा हूँ आप इसको चेक कर लेना multiplication तो यह हो जाएगा D E F A B C G H I इसी तरह से जब BA को multiply करेंगे हम लोग तो हमको मिलेगा B A C B A C यहाँ पर में E D F और यहाँ पर में H G और I अब यह दोनों अगर multiplication हो गया ठीक है तो यहाँ पर मैं आपको क्या करना है अब matrices है तो दोनों के elements क्या होंगे equal होंगे यानि आप देख सकते हो D और B क्या होंगे equal हो जाएंगे यानि यह relation hold होने के लिए आपको क्या करना इसी तरह से E का value कितके बराबर होना पड़ेगा E equal to A और F equal to C F equal to C और क्या हो रहा है A equal to E तो होई गया ठीक है यहाँ पर B और D B equal हो गया C और F हो गया और यहाँ पर I और I B equal है I to as it is रहेगा और G equal to H H equal to G यानि एक G equal to HB होगा ठीक है तो effectively यह जो B matrix होगा बच्चों यह effectively जो B matrix होगा इसमें आपके total तो 9 elements दिख रहे हैं लेकिन इसमें से कुछ equal हो जाएंगे तो equality को हटा देते हैं जैसे A को तो A ही रख दिया ठीक है B को B ही रख दिया C को C रख दिया अब देखो D के जगह क्या रख देंगे B, D के जगह कितना रख देंगे B, E के जगह हम जाएगा और I आ जाएगा तो effectively आपको effectively आपको कितने elements यहां पर fill up करने हैं आप ध्यान से देखो आपको effectively जो है effectively आपको कितने elements fill up करने हैं आपको 5 elements fill up करने हैं A, B, C, ABC तो same हो गया, H और I, यानि आपके पास 5 variable हो गया A, B, C, H और I, और 5 के पास भरने के लिए कितना है, यानि A को भरने के लिए आपके पास कितने होंगे 5 elements हो सकते हैं, आइधर 1, 2, 3, 4, 5, इसी तरह से B को भरने के लिए 5 elements होंगे C को भरने के लिए कितने elements होंगे? 5 elements होंगे और H को भरने के लिए भी कितने elements होंगे? 5 elements होंगे और I को भी भरने के लिए कितने elements होंगे? 5 होगा तो जो permutation and combination का multiplication theorem बोलता है कि सारे को fill up करने के लिए total कितने number बनेंगे 5 into 5 into 5 into 5 यानि इतने number of matrices मिलेगा और इसका value जब calculate करोगे 625 into 5 ये आपको आ जाएगा 3125 3125 यानि number of such matrices जिसमें A B equal to BA होगा और B के elements इन 5 में से कुछ होगा उसके total number of matrices होंगे that will be 3125 ठीक है ऐसा question आपको J means February attempt या March attempt में भी आया हुआ है आप playlist में जाके चेक करो J means 2021 February और March attempt के हम लोंगे matrix and determinants के question solve किये हुए है उसमें इस तरह के questions आपको repeat होए है तो questions repeat हो रहे हैं तो आपको इस सारे questions को अच्छे से practice करना चाहिए तो यह रहा इसमें P&C का थोड़ा basic concept लगा वह ज्यादा difficult नहीं था main concept यह लगा कि आपको multiply करके segregate करना है कौन-कौन से element equal होंगे और कौन से element equal नहीं होंगे चलो बच्चों हम लोग next question में आते हैं यह जो question हमारे पास में है इस question को हम लोग 30 seconds में solve करेंगे बहुत कम calculation या minimum calculation के साथ में आप question को पढ़ना ध्यान से ठीक है let capital A equal to AIJ 3 into 3 be a real matrix of order 3 into 3 such that AI suffix 1 AI suffix 2 plus AI suffix 3 equal to 1 for I equal to 1 to 3 तो sum of all elements of matrix A cube यानि A cube के जितने भी elements है उनके सारे elements का sum बताना है तो सबसे पहले इसको ध्यान से देखो अगर I का value 1 रख देंगे तो A11 plus A12 plus A13 equal to कितना हो जाएगा 1 इसी तरह से I का value 2 रख देंगे तो A21 A22 plus A2321 22 23 इसका वी value कितना होगा 1 इसी तरह से अगर इसको 31 रख दें इसको हम लोग 32 रख दें इसको 33 रख दें तो कितना हो जाएगा 1 अब ध्यान से देखो, आपको सारी elements का, इसका sum कितना करना है, 1 करना है, इसका भी sum 1 करना है, तो क्यों ना अगर हम इसको 1 रग दें, इसको 0 कर दें, इसको 0 कर दें, और फिर इसको 0, इसको 1, इसको 0, फिर इसको 0, इसको 0, इसको 1, तो आपका जो A matrix हो जाएगा, वो identity matrix में convert ह हो जाएगा इस तरह से, 100, 010, 001, क्योंकि आपको तो sum से मतलब है, आपको question क्या बोला है, इसका sum जो है, satisfy करना चाहिए 1, तो sum तो satisfy कर रहा है, हर row के लिए, हर row के लिए sum satisfy कर रहा है, ठीक है ना, अब बताओ, A अगर identity matrix है, अगर identity matrix है बच्चों, तो अगर आप A cube भी elements होंगे, इसके जो sum of elements होंगे, वो कितने के बरावर हो जाएंगे, वो 3 के बरावर हो जाएंगे, यानि sum of elements of matrix A cube equal to कितना हो गया, 3, ठीक है ना, तो देखो बहुत ही easy सवाल है, इस question को हम लोग 30 seconds में आप solve कर सकते हैं, आप खुद सोचो, और अगर आप इस method से नहीं करोग में, तो इतना करने का जरूरत नहीं है, कुछ questions होते हैं, जिसको कि आपको technique से solve करना होता है वहां पर में, तभी जो है, आप ज्यादा से ज्यादा score कर पाएंगे, तो चलिए बचो, अगर ये session आपको अच्छा लगा है, या ये solution अच्छा लगा है, तो इसको like and share जरूर कर हैं, तुम सारे questions को हमने check किया हुआ है, different sessions के February, March attempt, and आपके जो July attempt हुआ है, तो इस तरह से आप question को solve कर सकते हैं, so dear, हमारे पास ये भी जो question है, ठीक है, matrices and determinants का question है, इस question को भी हम लोग 30 seconds में solve कर सकते हैं, using short trick, तो आप ये session पे बने रहो, and किस तरह से observe कर रहे हैं, वो आप को समझना है, एक determinant दिया हुआ है, x plus a minus c, x plus b, x plus a, x minus 1, x plus c, x plus b, x minus b plus d, x plus d, x plus c का determinant equal to 2, और इसमें a, b, c, d किसमें, arithmetic progression में बच्चों, जिसका common difference कितने के बराबर है, lambda के बराबर है, और lambda square का value बताना है, तो सबसे पहले आप देखो, इस equation में, कहीं पर भी x आपको नहीं है, यानि इसका left-hand side में तो x है, और right-hand side में x नहीं है, क्योंकि lambda के terms में आपको equation मताना है, यानि आपका जो भी ये function होगा, ये किसका होगा, lambda का function होगा, और lambda का function, यानि f of lambda होगा, अर उसका value 2 है, तो यहाँ से आपको lambda का value बताना है, और lambda square, यानि x כ्या होगा, डिसे पि को सिंप्लीफाइब करते हैं ध्यान से देखो आपको a b c d ap में है तो क्यों न हम लोग फर्स टर्म को जीरो माल ले और कॉमन डिफरेंस लैमडा है तो b को लैमडा c को 2 लैमडा और d को कितना माल लेंगे 3 लैमडा इजी हो जाएगा अब इसको देखो determinant को आप इस तरह solve करो तो कितना हो जाएगा यहाँ पर यहाँ पर x को 0 कर दिया यहाँ पर a minus c तो A-C कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, minus 2 lambda, यहाँ पर हो जाएगा, minus 1, और यह minus B, यानि, minus lambda, यह हो जाएगा, 2 lambda, और यहाँ पर BCD, BCD कितना हो जाएगा, lambda, 2 lambda, 3 lambda, और यहाँ पर में आपको आ जाएगा, ABC, यानि, A का value कितना हो जाएगा, 0, यह हो जाएगा, lambda, और यह 2 lambda equal to 2, अब इसका determinant आप इसली calculate कर सकते हो, कैसे calculate करोगे, देखो, minus 2 lambda into, यहाँ पर हो जाएगा, आपको 4 lambda square minus 3 lambda square, यानि, lambda square, minus lambda into, देखो, यहाँ से minus 2 lambda, minus 2 lambda, और minus 2 lambda square, यानि, minus 2 lambda, minus, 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 यहाँ पर lambda square equal to 2, यहाँ से जब इसको solve करेंगे, ध्यान से देखो, आपको क्या मिल रहा है, आपको यह वला term cancel हो गया, कौन सा वला term cancel हो गया, देखो, यहाँ से, आपको plus 2 lambda, plus 2 lambda cube, plus 2 lambda cube, minus 2 lambda cube, यह वला term cancel हो गया, और यहाँ पर आपको 2 lambda square equal to 2 आगया, तो lambda square का value कितना और अगर आपने इस तरह से नहीं किया होता तो एक्स को आप क्या करो एक्स को सब्ट्रेक्ट करो आप इसमें प्रोपर्टी लगाओगे r1 के जगा r1-r3 कुछ भी लगाओगे r2-r3 फिर add करोगे इसमें सब्ट्रेक्ट करोगे उससे कितना sort में यह question solve हो गया using the technique सबसे पहले x को disappear कर दिया x equal to 0 उसके बाद आपको common difference a b c d में है तो first term को 0 माल लिया और lambda 2 lambda 3 lambda इसके बाद हम लोग डिटेमिनेंट तुरन solve कर लिया तो lambda is equal to 1 और यह भी question है इसको भी sort technique से solve कर सकते हैं ठीक है यह भी integer type question में है बच्छो lambda is equal to 1 question तो चलो अगर आपको यह question अच्छा लगा है detail explanation या sort trick तो इसको like and share जुरूर करो तो हम लोग ने sort trick का एक playlist बनाए हुआ है आप उसको जाके check कर सकते हैं यह question जो है kremers rule का है बट इस question को हम लोग kremers rule से बीना solve किये हुए 30 seconds में फिर से solve कर सकते हैं बहुत ही minute observation है आपको ध जो कि जब आपको बोला गया है कि find the value of a and b for the system of equation 2x plus 3y plus 6z equal to 8x plus 2y plus az equal to 5 and 3x plus 5y plus 9z equal to b has no solution इसमें क्या होता है no solution तो जब भी no solution की बात करते हैं बच्चो तो हम इससा ध्यान रखो कि एक बात आप ध्यान रखो कि अगर इन दोनों को add करूं मैं अगर इन दोनों को first और second को add किया जाए तो first और second को add करने से क्या आपको हो रहा है first और second को add करने से 2x plus x आपको 3x में convert हो गया 3y plus 2y किस में convert हो गया 5y में तो अगर first और second को add करेंगे तो 6 प्लस A वो कितने के बराबर हो जाएगा 9 के बराबर हो जाएगा तब ही left hand side वाला क्या होगा LHS जो होगा first plus second equal to कितना हो जाएगा third यानि यहां से आप A का value कितना निकाल सकते हो 3 अब आपको एक और ची ध्यान रखना है कि अगर first or second का LHS equal हो गया first or second का LHS और RHS वाला equal न to not equal to 3 हो जाएगा इसकेस में क्या हो जाएगा आपको no solution हो जाएगा इसका मतलब क्या हुआ कि first or second को add करने से तीसरा equation तो बन रहा है तो तीसरे का जो left hand side वाला part है वो 3x plus 5y plus 9z है एक तरफ में कितना हो गया 8 plus 5 13 और यहां पर में 3x plus 5y plus 9z कितने के बराबर है b के बराबर ह तो अगर यह दोनों equal नहीं हो यानि 30 not equal to be 30 not equal to be इसका मतलब क्या हुआ कि एक बार 3x plus 5y plus 9z का value 13 और एक तरफ 3x plus 5y plus 9z का value 13 नहीं है तो यह तो inconsistent हो जाएगा यह क्या हो जाएगा inconsistent और what is inconsistent no solution तो आपको कहीं भी kramer rule लगाने का जुरूत नहीं है simple आप निकाल सकते हो a equal to 3 and b not equal to 30 ठीक है तो यह रहा इस question का explanation आप चाहे तो delta निकाल के चेक करो delta 1 निकाल के चेक करो जो आपका process है kramer rule का वहाँसे भी आपको same result रहेगा इसमें concept क्या लग रहा है basically कि कोई भी दो को add subtract कुछ number से multiply करके तीसरे के बराबर करना है left hand side को और जहां तीसरा का left hand side और first और second का addition subtraction करने से जो left hand side equal हुआ right hand side को not equal करना है for no solution यानि left hand side को equate कर देना है left hand side को क्या कर देना है equate कर देना है और right hand side को not to get करना है इस तरह से आपको no solution मिल जाएगा ऐसा question आपको और आगे दिखाता हूँ ठीक है इस तरह से questions आपको और मिलेंगे एक दो question एक और question आपको यहां पर में दिखाता हूँ एक और question है आपके पास में kramer school का ही है ठीक है इसमें दो तीन equation दिये होगा तो यह क्या होगा three concurrent planes हो जाएंगे three क्या हो जाएंगे concurrent planes यह यू करो कि family of planes बनेगा 3D का concept हम लोग यहाँ पर में लगा रहे हैं जब भी infinite solution होगा three concurrent planes या family of planes होगा क्योंकि यह किसका equation plane का equation है any linear equation in xyz represent plane तो यह तीनो plane का equation है तो जब plane का equation है और तीनों का infinite solution है इसका मतलब कुछ इस तरह का plane बनेगा आपको एक plane ऐसा हो गया एक इस तरह का plane हो गया और इसी से मिलता जुलता एक और plane इस तरह से पास कर रहा है और तीनों का एक single line of intersection है ठीक है ना तो यहाँ पर में क्या हो है तो सबसे पहले क्या करो जब भी family of plane का concept होता है तो यह तीनों का जो coefficient का determinant होता है वह 0 हो जाता यह आपको पता होना चाहिए 1 1-1 1 2 alpha और 2-1 और 2-1 और यहाँ पर में 2-1 और कितना होगा वन इसका determinant आपको 0 के बराबर होगा क्योंकि family of plane का concept होता है a1 b1 c1 a2 b2 c2 a3 b3 c3 का determinant equal to 0 वेर a1 b1 c1 a2 b2 c2 a3 b3 c3 are the direction ratios of normal तो normal का कितना है 1 1-1 1 2 alpha 2-1 1 equal to 0 जब इसको determinant को open करेंगे तो आपको कितना हो जाएगा इसका value 2 plus alpha 2 plus alpha minus minus 1 into 1 minus 2 alpha और यहाँ पर में minus 1 into minus 1 into minus 1 minus minus 1 minus 4 यानि minus 5 equal to 0 तो यहांसे आपको कितना हो जाएगा यहांसे देखो 2 minus 1 1 1 plus 2 alpha 1 plus 2 alpha कितना हो गया 1 plus 2 alpha यानि 3 alpha और 3 alpha और यहां पर में 2 plus alpha plus 2 alpha 3 alpha यहां पर 1 यहां पर कितना हो गया 1 1 plus 5 यानि 6 equal to 0 तो यहांसे alpha का value मिल गया minus 2 आप जब alpha का value minus 2 हो गया तो तो तीनों equation को गौर से देखो तीनों equation में क्या होगा basically यहां alpha के जगा कितना हो आपके तीसरे के बराबर करना है और जब infinite solution होगा तो left hand side और right hand side और right hand side क्या होगा पिछला case में क्या किया कि राइट hand side को equal नहीं किया no solution के लिए लेकिन आप infinite solution के काई आप तीक यहांन से करो यहां परना है। तब हम क्या करना है Hawaii strawberry Venus के अ systर है कर सकते हैं कि एक plane प्लस लैमडा इंटू P2 प्लेन इक्वल टू थर्ड प्लेन यानि P1 प्लस लैमडा P2 इक्वल टू P3 कुछ इस तरह का मैनुप्लेशन करने जा रहे हैं ठीक है आप इसको क्या करो यहां पर मैं आप इसको ऐसे लिख सकते हो X प्लस Y माइनस Z माइनस 2 प्लस लैमडा इंटू X प्लस 2Y माइनस 2Z माइनस 1 इक्वल टू P3 इत्री वाले में कितना है इत्री वाला आपको हो जाएगा 2X माइनस Y प्लस Z माइनस बीटा अब आपको सारे कॉफिशेंट को एक्वेट कर देने हैं तो कॉफिशेंट को एक्वेट करेंगे तो कितना होगा देखो 1 प्लस लैमडा 1 प्लस लैमडा डिवाइड बाइट वाइट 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 व चू माइनस लेबडा माइनस टो माइनस लेबडा डिवाइड बई माइनस बीटा माइनस बीटा अब धियान से देख आपको लेका जाएगा यार सेजब फस्ट और सेके Kayla करेंगे फस्ट और equal to आ जाएगा minus three divide by five lambda equal to minus three divided by 5 आब कि सी को equate करदो second third or fourth to equate कर दो third or fourth to equate करें कितना होगा minus one minus two into lambda यह canon minus three by five equal to minus two minus lambda यह canon minus three by five और यह कितने के बराबर होगा यह आपको बराबर हो बिटा के बराबर तो बिटा के बरिमासे कितना आएगा चेक कर लो यह पर देखो minus minus 1 plus minus 1 plus 655 यानि minus 1 plus 655 यानि 1 by 5 equal to यह minus 10 plus 3 minus 10 plus 3 यानि minus 7 divided by 5 into minus beta तो 5 5 cancel यहां से आपको beta का value कितना मिल गया 7 यानि आप इस तरह से कर सकते हो alpha का value minus 2 and beta का value कितना हो गया 7 तो आपको alpha plus beta का value निकलना है alpha plus beta का value आजाएगा आपको minus 2 plus 7 equal to 5 यह correct answer हो गया integer type में चाहिए तो second stage में एक और यहां पर में क्या कर सकते हो जैसे आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं अगर आपको second अगर आपका alpha का value तो आई गया था आप second alternate method में यह कर सकते हो जो क्रेमर्स रूल का technique है यानि फॉर infinite solution आप क्या करोगे डेल्टा 2 निकाल दो डेल्टा 2 निकाल सकते हो तो डेल्टा 2 को कितना कर सकते हैं हम लोग जीरो कर सकते हैं फॉर infinite solution डेल्टा 2 equal to 0 तो डेल्टा 2 को 0 करो second method में अगर हम लोग delta 1 या delta 2 निकाल ले उसका भी हम लोग 0 कर सकते हैं जैसे delta 1 अगर हम लोग निकाल ले delta 1 कितना निकालेंगे delta 1 को लिख सकते हो जैसे यहाँ पर में 1 1 2 को जग़ 2 1 बीटा रख दो 2 1 बीटा रहेगा 1 2 minus 1 1 2 minus 1 और minus 1 minus 2 1 minus 1 minus 2 1 इसका determinant कितना कर देंगे 0 2 1 बीटा 2 1 बीटा 1 2 minus 1 1 2 minus 1 और minus 1 minus 2 1 इसको determinant को 0 कर दो तो यह हो जाएगा 2 into यह 2 minus 2 minus 2 minus 1 into minus 1 into 2 यहाँ पर कितना हो जाएगा minus 1 into 1 plus 2 बीटा और यहाँ पर फिर से माइनस 1 into minus 1 minus 1 minus 2 बीटा इक्वल टू 0 तो यहां से तो अल्रेडी आपको डेल्टा 1 से दो 0 लें रहा है यहां से देखों यहां से डेल्टा 1 से कितना हो जाएगा यह 0, यह आपको minus 1 और plus 1 यह भी 0, यह minus 2 बिटा, plus 2 बिटा यह भी 0, तो delta 1 0 हो गया, इससे कुछ नहीं मिलेगा, तो delta 2 को 0 करके देखो, अगर delta 2 को 0 करेंगे, तो वहां से भी आ जाएगा, delta 2 से कितना मिलेगा, 1 1 2, 1 1 2, 1 1 2, 2 1 बिटा, 2 1 बिटा, और यहां पर में, minus 1, minus 2, 1, minus 1, minus 2, 1, इसको 0 करना पड़ेगा, 1 1 2, minus 1, minus 2, 2 1 बिटा, जब इसको 0 करेंगे, तो यहां से कितना हो जाएगा, 1 into 1 plus 2 बिटा, 1 into 1 plus 2 बिटा, minus 2 into, minus 2 into 1, minus 2 into 1, minus 2 into 1 plus 4, और minus 1 into बिटा, minus 2 equal to 0, अब यहां से देखो कितना आ रहा है बिटा का बिटा का बिटा, आपको आ रहा है 2 बिटा, minus बिटा, यानि बिटा, और यहां पर में कितना होगा, minus 10, minus 10, minus 10, plus 2, plus 1, यानि, minus 7 equal to 0, तो यहां से भी आपको कितना मिल गया, बिटा equal to 7, तो आपको basically अगर आपने first method को देखा, तो first method में हमने क्या किया, तो बिटा equal to 7 हो गया, और आलफा का बिटा का बिटा का बिटा का बिटा का बिटा का बिटा को आपको 5 मिल गया, तो दो टेकनीक हो गया, एक तो यह वाला टेकनीक, डिल्टा उन वाला, और एक दूसरा टेकनीक हम लोग ने बताया है, family of planes वाला उसमें P1 plus lambda P2 equal to P3 जो family of planes का concept लगाते हैं तो वहां से हम लोग ने lambda का value निकाला और lambda का value निकालने का वापस जब पूट किया तो beta का value 7 आ गया और otherwise आपने क्या किया जो infinite solution होता है उसके लिए delta को तो 0 करते ही हैं और साथी delta 1 equal to delta 2 equal to delta 3 equal to कितना हो जाएगा 0 थीनों 0 होगा तो पहला तो अल्रेट जीरो हुआ इससे तो beta मिला नहीं दूसरे बाले को 0 किया तो beta में equation मिला beta equal to 7 ठीक है आप तीसरे को चेक करने का जुरूत नहीं है जब एक बार beta आ गिया तो तीसरा को आपको चेक करने का को जुरूत नहीं तो alpha plus beta equal to 5 तीस तरह से इस question को हम लोग solve कर सकते हैं इस तरह के क्रेमर सुरूल के और question है उसको भी हम लोग देखते हैं यहां पर में तो dear यह भी question है ठीक है ता value of lambda and mu such that the system of equation x plus y plus z equal to 6 3x plus 5y plus 5 z equal to 26 x plus 2y plus lambda z equal to mu has no solution इस question को भी हम लोग 30 seconds में observation solve कर सकते हैं जब भी आपको no solution के लिए बताया तो आपको क्या करना है किसी तरह first plus some constant into second उसमें LHS को क्या करना है equal करना है LHS equal to LHS और right hand side वाला term equal नहीं होना चाहिए for no solution में तो ध्यान से देखो यहां पर मैं observe करके कि अगर इसको हम लोग 2 से multiply कर दिया और इसके साथ add कर दिया first और third कर दिया यानि one plus two into third यानि एक number equation plus two into third करेंगे तो LHS बराबर हो जाएगा कैसे बराबर होगा x plus 2x कितना हो गया 3x 4y plus y 5y तो 2 lambda 2 lambda plus 1 कितने के बराबर हो जाएगा 5 2 lambda plus 1 equal to 5 इसको equate किया LHS वाले पार्ट को equate किया ठीक है 2 lambda plus 1 equal to 5 तो यहां से lambda का value कितना मिल गया 2 अब जैसे lambda का value 2 मिल जाएगा तो आप देखो right hand side वाले को equate नहीं करना है यानि 2 mu plus 6 यानि 2 mu plus 6 not equal to कितना कर देंगे 26 तो यहां से अब लिख दोगे 2 mu not equal to कितना हो जाएगा 10 sorry 20 तो यहां से आ जाएगा mu not equal to 10 यानि इस question का जो answer हो जाएगा वो lambda equal to 2 and mu not equal to 10 यह इस question का answer हो जाएगा ठीक है इस तरह से question हम लोग solve कर सकते हैं और देखो कितना second में आप grammar rule लगाने का कहीं भी जुर्रत नहीं पड़ा ठीक है इस question का answer हो जाएगा lambda equal to 2 mu not equal to 10 and fourth option will be the correct answer तो बच्चो like share तो बनता है session का ठीक है तो डियर हमारे पास जो next question है इसमें एक matrix दिया हुआ है A matrix 1 1 1 0 1 1 0 0 1 यानि 3 x 3 का matrix है और एक M एक series दिया हुआ है matrix A plus A square plus A q plus dot dot A20 तो बोला जारा है sum of all elements of matrix M यानि यह जो M final matrix बनेगा इन सब को add करते हुए A का power 1 से लेके A का power 20 तक सारे को add करने के बाद जो final matrix M मिलेगा उसके सारे elements का sum बताना है तो देखो ध्यान से इसमें एक symmetry बनेगा इसमें क्या बनेगा symmetry या pattern generate होगा क्योंकि आप A power 20 तक तो निकाल नहीं पाओगे उतने कम टाइम में तो आपको पहले A square और A cube निकालके पैटन को आपको चेक करना है ठीक है symmetry से आपको ध्यान देखना पड़े 1, 2, 0, 0, 1 इस तरह से आपको A square मिलेगा इसी तरह से अगर आप A cube निकालोगे बच्चों फिर से अगर A cube निकालोगे तो आपको मिल जाएगा 1, 3, 6, 0, 1, 3, 0, 0, 1 एक pattern मिल रहा है इस तरह से ठीक है तीस तरह से अगर हम लोग A का power N को देखेंगे है ना तो एक pattern को समझो आप यहां से यह pattern में क्या हो रहा है कि यह सारे elements तो 1 है diagonal elements कितने हो जाएंगे 1 रहेंगे diagonal तो 1 ही रहेंगे 1, 1, 1 यह जो lower triangular matrix होगा वो सारे elements कितने हो जाएंगे 0 अब देख सकते हो जीरो अब इस पर focus करते हैं यहां पर में यह element A square में 2 है यहां पर में 3 है तो A power N में यह element कितना होगा N इसी तरह से यह bho element कितना है A square में 2 यह वाला A cube में 3 तो A power N में यह element कितना होगा N होगा और यहां पर में A square में यह वाला element 3 है यहां पर में 6 है तो 3 6 एक pattern इस तरह से बनेगा N into N plus 1 divided by 2 एक यह matrix आ जाएगा n का value 2 रखोगे, तो 2 into 2 plus 1 by 2, यानि 2, 2 cancel 3, n का value 3 रखोगे, तो 3 into 3 plus 1 by 2, यानि 3 into 4, 12 by 2, यानि 6, इस तरह से pattern बन रहा है, अब आप observe करो, सारे elements का sum, यानि जो sum हो जाएगा, उसमें ध्यान से देखो, a, a square, a cube, a 20, कितने matrix है, 20 matrices है, ठीक है, 20 matrices है, तब सारे elements को सोचो, ये 0, 0, 0, इसका तो sum में कोई, आपको कुछ पता नहीं चलेगा, इसका तो कुछ value नहीं आएगा, ये देखो, 1, 1, 1, यानि एक particular में 1 कितना बार है, 3 बार, 3 बार है, यानि 3, और कितना times हो रहा है, 20 times, यानि 20 into 3 plus, यान देखो, यान पर में, n, n, कितना times है, 2 n है, यानि 2 n, तो summation, 2 n और n का value 1 से लेके कहां तक चलेगा, 20 तक, क्योंकि अगर आपको यहाँ पर में, यहाँ पर 2 plus 2, 3 plus 3, 4 plus 4, n plus 1 इस्तिरस चलेगा, तो simply n और n का sum कितना होगा, 2 n, यानि 2 plus 2, अगर first element के लिखेंगे, a के लिखेंगे, तो कितना होगा, 1 plus 1, यानि 2, तो first element कितना हो ज से लिखेंगे, तो n का value कितना होगा, 2, तो यहाँ पर में, second term में आ जाएगा, 2 plus 2, 4, तो यहाँ पर हो जाएगा, 2 n, प्लस, और यहाँ पर में जो final sum बनेगा, यह बनेगा, n इकोवल to 1, 220 n इंटो n प्लस 1, डिवाइड बाइ 2, इसका sum निकालना है आपको, तो sum का value कितना आ जाएगा, 20 इंटो 360, प्लस, 2 इंटो n इंटो n प्लस 1, यानि 20 इंटो 21, डिवाइड बाइ 2, और जब इसका sum करेंगे हम लोग, इसका sum आपको आ जाएगा, यहाँ पर में, एक टर में तो आएगा, half n square, यानि n, यानि n इंटो n प्लस 1, ये n square, n square का summation 1 to 20, n, इंटो n प्लस 1, इंटो 2 n प्लस 1, यानि 41, डिवाइड बाइ 6, और निचे 2 भी रहेगा, इंटो 2, प्लस, इसमें रहेगा, half, half into, n इंटो n प्लस 1, यानि 20 इंटो 21, ये आपको sum मिल जाएगा, अब ध्यान से देखो इसमे, n इंटो n प्लस 1, डिवाइड बाइ 2, एक 2 और रहेगा, अब इसका value कितना निकलेगा, ये total effectively value आएगा, equal to 60, प्लस, ये 2, 2, cancel, ये आजाएगा आपको 4, 2, 0, यहाँ पर में, ये 2 और 10, और यहाँ पर में आजाएगा, ये 6, यहाँ पर 210, यानि 35, 210 यानि कितना हो गया, 35 इंटो 41, यानि प्लस 35 इंटो 41, प्लस याँ पर 4, यानि 5, यानि 105, प्लस 105, प्लस 105, और 35 इंटो 41 को जो multiply करेंगे, तो इसका आजाएगा 1435, यानि equal to 60, प्लस 4, 2, 0, प्लस 1435, प्लस 105, इसका आंसर आपको मिल जाएगा, यह मिल जाएगा 1540, 1515, 40, 1540, प्लस 4, 60 यानि 1960, प्लस 60 यानि 2020, इसका आंसर आपको आजाएगा, 20, 20, तो थोड़ा सा calculation करना था बच्चो, है ना, calculation आपको करना ही पड़ेगा, कोई option नहीं है, और बाकी इसमें जो है, एक symmetry आपको generate करना था, वो symmetry A square, A cube, A power 4 तक भी check कर सकते, और उसके बाद इस तरह से हम लोग ने इसको matrices को लिख लिया, तो चलो यह रहा है, इस question का explanation, ठीक है, थोड़ा difficult question हम लोग इसको मान सकते हैं, calculation भी और थोड़ा इस तरह से concept भी लगाना है, चलो हम लोग next question में आते हैं, equal to 2 for I equal to J, यहने diagonal elements 2 होंगे, for minus 1 to the power I plus J, for I greater than J, ठीक है, तो सबका value आपको लिख लेना है, यानि सबसे पहले अगर हम लोग matrix A को देख लेंगे, तो matrix A में कितना हो जाएगा, यह वाला A11, 12, 13, 21, 22, 23, 31, 32, 33, अब सबका value बिठाओ, ठीक है, टाइगोनल वाले कितने है, 222, यानि 222, यहाँ पर में देखो, यह वाला 12 है, यानि J बड़ा है, तो J, minus 1 to the power 2 minus 1, यानि minus 1 to the power 1, यानि इफेक्टिबली इसका वेलू हो गया, minus 1, A13, 13, यानि 3 minus 1, यानि minus 1 का square, यानि 1, इसी तरह से, अगर हम लोग 2, 3 करेंगे, 2, 3 करेंगे यहाँ पर में, 2, 3, तो minus 1 to the power 3 minus 2, यानि minus 1 to the power 1, यानि minus 1, और 2, 1, 2, 1 की case में यह वाला आजाएगा, I greater than J, तो minus 1 to the power 1 plus 2, 3, यानि minus 1 to the power 3, यानि minus 1, और यहाँ पर में 3, 1, इसमें भी होई आजाएगा, I greater than J, यानि minus 1 to the power 4, minus 1 to the power 4, यानि even power, यानि 1, और 3, 2, 3, 2, यानि यहाँ पर में आजाएगा, minus 1, यह आपको matrix A आजाएगा, ठीक है, यह आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है, 2 minus 1, 1, minus 1, 2, minus 1, minus 1, 2, minus 1, minus 1, 1, minus 1, 2, जब आप इसका determinant A निकालोगे, जब आप determinant A निकालोगे, तो इसका value आपको आजाएगा, 4, अब इसमें आपको property लगाना है, matrices and determinants का adjoints का, तो सबसे पहले क्या करो, यहाँ पर मैं, आप यह जो matrix है, adjoint of 2A inverse, इसको एक नया matrix माल लो, B माल लो, इसको क्या माल लो, B माल लो, तो हम ऐसा लिख सकते हैं, इस पूरे term को determinant of 3B, determinant of कितना लिखेंगे, 3B, अब आप ध्यान से देखो, जब कोई matrix को, आप एक number से multiply करते हो, और उसमें क्या होता है, कि यह matrix कितने order का है, B, 3 into 3 का होगा, तो हर row या column में 3 से multiply होगा, effectively जब 3 बाहर आएगा, तो 3 बाहर बाहर आएगा, 3 into 3 into 3, क्योंकि यह जो B matrix से 3 into 3 का हो, इसको लिख देंगे, 3 power 3 into determinant of B, determinant of B, इसको लिख देंगे, 27 into determinant of B को लिख दो, adjoint of 2 A inverse, अब आपको एक property याद रखना है, आपको याद रखना होता है, कि determinant of adjoint of A, अगर adjoint A का determinant लिखेंगे, इसका हम लोग value लिखते हैं, mod A to the power N minus 1, and what is N, N इसका order है, यानि ये 3 into 3 order का है, तो इसके इसमें N का value कितना हो जाएगा, 3, इसको बापस हम लोग लिख सकते हैं, इसका value, 27 into determinant of adjoint of 2 A inverse, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं, यानि determinant of adjoint of 2 A inverse, इसको लिख सकते हैं, into mod of 2 A inverse to the power, यानि A inverse को 2 से multiply करेंगे, उसका determinant और उसके power में कितना रहेगा, आपको 2 रहेगा, 3 minus 1, 2 रहेगा, अब आपको एक चीज़ और ध्यान देना है, कि अगर A inverse को 2 से multiply करेंगे, तो हर element किससे multiply होगा, 2 से multiply होगा, यानि 2, 2, 2, कितना रहेगा, 3 रहेगा, 27 into 2 into 2 into 2, 3 रहेगा, यहां whole square भी है, यहां पर में 2 का square हो जाएगा, into आपको आजाएगा A inverse का square, और आपको और पता है कि अगर mod of A into mod of A inverse यह कितने के बराबर होता है, 1 के बराबर होता है, ठीक है, तो यानि mod of A inverse तो इसको लिख देंगे, 27 into 8 into 8, यानि 27 into 64 into 1 by mod A का square, A inverse का square equal to 1 by mod of A का square, इसको लिख देंगे, 27 into 64 into what is determinant of A, यानि mod of A, तो यह हो जाएगा, 1 by 16, तो यह 16, 16 और 64 cancel 4, तो effectively इसका आंसर आजाएगा, 108, तो बच्चो इस question का जो answer आजाएगा, that will be equal to 108, तो बहुत ज़्यदा difficult सवाल नहीं था, बड़ा basic property लगा, जो कि आपको याद रखना था, ठीक है, तो चलो हम लोग next question में आते हैं, so dear हमारे पास जो next question है, very interesting question and tricky question है बच्चो, ठीक है, one of the best question है, matrices and determinants का, question क्या है, let matrix A equal to 1-1001-1001, और एक B matrix है, 7a power 20-20a power 7 plus 2 into iota, where i is 3 into 3 matrix, और आपको बोल रहा है यह जो B matrix से इसके element Bij है, तो B13 का value निकालना है, यह जो matrix final matrix B मिलेगा, इसके सारे elements नहीं निकालना है, B13 निकालना है, तो सबसे पहले ध्यान से देखो, यह जो matrix A है, इसको यहाँ तक तो देखो identity matrix है, देखो यह वाला, 1, 1, 1, यह 0, 0, 0, और यहाँ पर में खली changing हो गया, minus 1, 1 में, तो अगर हम लोग A को ऐसा लिख दें, i plus, i plus, अगर यहाँ पर सारे elements को 0 कर दें, यहाँ पर minus 1, 0, minus 1, इस तरह सम इसको A को दो matrix का sum में हम लिख सकते हैं, और यह जो matrix बना, इस matrix को क्या नाम दे सकते हैं, C matrix, या इसको यहाँ पर B है, तो इसको C matrix नाम दे दिया, अब ध्यान से देखो यहाँ पर में, यानि यह जो matrix हो गया A, that can be written as identity matrix of 3 into 3, plus 0, minus 1, 0, 0, 0, minus 1, 0, 0, 0, 0, अब इसका लिखने का खासियत यह रहेगा, अब ध्यान से देखो, जैसे यह जो C matrix है, इसका अगर square कर दोगे आप, यानि 0, minus 1, 0, 0, 0, minus 1, 0, 0, 0, 0, इसका square कर दो, तो आपको यहाँ पर में, 0, 0, minus 1, 0, 0, 0, जब इसको square करेंगे, तो आपको C square का value क्या मिलेगा, यह सारे elements तो 0 रहेंगे, यहाँ पर में, 0, यहाँ पर plus 1, यहाँ पर 0, plus 1, और 0, यहाँ यहाँ पर आजाएगा, 0, 1, और यहाँ पर में, 0, यहाँ पर आजाएगा, 0, 0, plus 1, और यहाँ पर में, 0, तो C square का value आजाएगा, आपको, यहाँ पर में, 0, यहाँ पर में, second वाले elements को लिख देंगे, 0, 0, 1, यह सारे elements आपको, 0, मिल जाएँगे, इस तरह से, यह C square का value आजाएगा, इसी तरह से अगर आप यहाँ से C cube निकालोगे, तो C cube में क्या होगा, जब निकालोगे C cube, तो सारे elements 0 में convert हो जाएँगे, आप multiply करके check कर सकते हैं, तो जब C cube 0 होगा, तो C power 4 भी कितना हो जाएगा, 0, C power 5 भी कितना होगा, 0, C के सारे वाले times कितने हो जाएगा, 0, यानि अगर हम लोग C power 20 भी करेंगे, तो भी कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा, अब आप ध्यान से देखो, तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर में A का जगा, A का जगा हम रख सकते हैं, I plus C, और यहाँ पर binomial expand करेंगे, ठीक है, तो इसमें क्या करना है, basically, next slide में लिखते हैं हम लोग, तो जो B matrix होगा, उसको हम लिख सकते हैं, 7 into A power 20, यानि A power 20 को लिख सकते हैं, I plus C to the power 20, minus 20 into 20 into I plus C to the power 7 plus 2I, और इसमें से add करके आपको किसके बार में जानना है, B13, आपको B13 के बार में जानना है, तो एक बात देखो बच्चों ध्यान से, जो IOTA matrix, identity matrix होगा, उसमें B13 कितना होगा, इसमें तो 0 होगा, तो इसका तो खेल already खतम, इसका तो कोई मतलबी नहीं है, अब इसमें से आपको क्या करना है, expand करना है, लेकिन ये ध्यान रखना है, कि C square तक में आपको मिल रहा है 1, उसके बाद तो सब में क्या हो रहा है, 0 हो रहा है, यानि आपको square तक का term चाहिए, ठीक है, आपको square तक का term आपको चाहिए, तो square तक का term में आप क्या करो इसको, इसको लिख देंगे basically equal to 7 into, ध्यान से देखना, 20, यह binomial coefficient को C से compare नहीं करना, वो अलग है, ठीक है, 20C, 0, यह C matrix हो गया, plus 20, यह ऐसा लिख दो matrix के format में, ठीक है, 20C, 1, यह matrix हो गया basically, यह क्या है, matrix है, 20C, 1, into, यह, 20C, 0, यह C power, 0, C1, plus, 20C, 2, यह matrix C का square, बाकी आपको लिखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारे term, C cube, C power 4, सब क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा, minus, 20, into, 7C, 0, 7C, 0, यह matrix C power में कितना होगा, 0, plus, 7C1, C power 1, plus, 7C2, यह C square हो जाएगा, और यह bracket पन, आप ध्यान से देखो यहाँ पर में, आपको क्या गरना है, यह matrix C में, यानि अगर matrix C का, matrix C का B13 का बात करें, तो यह कितना है, 0, matrix C square, C square में B13 का बात करें, तो यह कितना है, 1 है, B13 का value 1 है, ठीक है, इसी तरह से, यानि इसके corresponding जो element है, इसी तरह से C cube, C cube का तो आपको बात ही नहीं करना है, ठीक है, C हो गया, और C square हो गया, चलो, आप ध्यान से देखो यहाँ पर में, यहाँ पर में, और identity matrix में, identity matrix में यह वाला element कितना होता है, 0 होता है, यानि अगर identity matrix होगा, इसमें भी जो 1, 3 वाला element होगा, या B13 लिखो या इसका जो भी नाम देना चाहो, उसका value कितना हो जाएगा, 0, तो effectively क्या होगा, कि यहाँ से आपको, यहाँ से आपको कुछ नहीं मिलेगा, यहाँ से C1 से कितना मिल जाएगा, यहाँ से C1 से मिलेगा आपको 0, effectively C2 वाले टम से मिलेगा, यहाँ से मिलेगा, यहां से मिलेगा कितना मिलेगा यहां से मिलेगा आपको 1 तो आपको लिख देना है यानि 7 into 20C2 और इसका वेलू मिल जाएगा 1 और यहां से भी फिर से मिलेगा आपको यहां से भी मिलेगा तो minus ट्वेंटीटीटीट्टीटू सेवन सीटूosure हो जाएगा और बागि सारे सी रहेंगें यह वाला टम कितना मिल जी रो इसका-छुछ-वजरूत ही नहीं रहे यहाँ से आیا जाएगा सफन एन्ट Ó ऑल्टीटेटीट्व यानि कि इस earns हो जाएगा किसेवन एंटू 20 इंटो 21 बाइ 2 माइनस 20 इंटो 7 इंटो 10 इंटो 8 डिवाइड बाइ 2 तुसको हम लोग solve कर देते हैं यहां पर कितना आयेगा यह 10 हो गया यानि 210 यानि 70 इंटो 210 यानि 1470 माइनस यहां पर में 10 यानि 560 तो इसका आंसर आजाएगा 910 इसकोशन का आंसर आजाएगा 910 तो देखो बच्चों मैंने पहले ही आपको बताया ट्रीकी कोशन है ठीक है यह कोशन क्या है ट्रीकी है इसलिए ट्रीकी है क्योंकि एक तो आपको आई प्लस सी के टम्स में लिखना है और दुसरा ट्रीकी है कि सार आई स्क्वेर सी स्क्वेर सी क्यू के बाद सारे टम्स कितने हो रहे है जिरो मैट्रिक्स हो रहा है तो जब जिरो मैट्रिक्स हो रहा है तो उसके जो बी वन थ्री यानि वन थ्री वाला एलिमेंट होगा सी क्यूब सी पावर फॉर सी पावर फाइब सारे का कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा तो उसके दम लोग नहीं फॉर्मला लगा दियर डिटेमिनेंट का और उसके उसको कल्कुलेट कर लिया तो यू विल गिट दा आंसर एज नाइन वन जीरो तो वन अप दा बैतरीन कि होए हैं कि फर आई इकोल टू जे एकोल टू वन अम उड़ आई माइनस जे इकोल टू वन फर इकोल टू माइनस एक से मॉड़ आई मैनस जे इकोल टू वन यानि इस तरह का कोई एलिमेंट होगा तो पोस्करों 12 1221 या जिसमें आई और जे का डिफरेंस कितने के बराबर है वन के बराबर है तो 1221 32 और यह 32 और 23 इसका विलू कितने के बराबर हो जाएगा माइनस एक्स और यह वाला अदर्वाइस टू एक्स प्लस वन तो यहाँ पर मैं आप सबसे पहले क्या करो एक्सका जो ए मे से उसको आप लिख लो ए मेट्रिक्स कितना हो जाएगा इसको लिख लेंगे इसए डाग्नौल एलिमेंट्स तो वन यानि वन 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 अभी बता या 1221 12 इसका वैलू मैंस एक्स और यहां 21 इसका विलू कितना होगा मैंस एक्स और यहां पर 3, 2 यहां पर कितना होगा? 3, 2 यानि 3rd row, 2nd column यानि 3, 2 ये वाला हो जायगा minus X और 2, 3 यानि 2nd row, 3rd column ये भी कितना होगा? minus 6 और otherwise में कितना है? 2X plus 1 यानि यहां पर हो जायगा 2X plus 1 यहां पर में आ जायगा 2X plus 1 अब सबसे पहले इसका determinant निकालो, determinant निकालो, तो determinant of a कितने के बराबर हो जाएगा, determinant of a हो जाएगा, इसको निकाल सकते हैं, 1 into 1 minus x square, यानि 1 minus x square, यह minus minus plus x into plus x into plus x into plus x into, x into 2x plus 1, और plus, यहाँ पर 2x plus 1, plus 2x plus 1 common निकाल लेंगे, तो बन जाएगा, x square, x square minus 2x minus 1, इसको simplify कर देते हैं, यानि जो determinant of a है, इसको एक fx function नाम दे दिया, इसको क्या नाम दे दिया, fx function नाम दे दिया, तो देखो ध्यान से, यहाँ पर minus x square, minus x square, यानि minus 2x square, और plus 2x square, cancel out हो गया, plus 2x square, cancel out हो गया, और यहाँ पर कितना बचा, एक x square का term बचा, यानि, fx equal to, यहाँ पर, यहाँ से देखो, यहाँ पर में क्या बचेगा, जिसे x square में, एक minus x square, minus x square, यहाँ पर सबसे पहले x cube, यानि, cubic function बनेगा, तो जिसे x square into x, यानि, 2x cube, और यहाँ पर 2x cube, यानि, कितना हो गया, 4x cube, यहाँ पर minus x square, minus x square, कितना होगा, minus 2x square, minus 2x square, और यहाँ पर में, plus x, plus x square, यानि, minus x square, minus x square, और यहाँ पर में, एक term बनेगा, plus x square, वो cancel होगा, minus 4x square, यानि, minus 4x square, तो यह पर मिलेगा मैनने आपको माइनस टू एकस यानिद फॉर एकस और यहां पर मैन प्लस यह वाले टर्म कितना हब गया जीरो तो fx function बढ़ गया 4x cube minus 4x square minus 4x आप बोल रहा है कि fx का maximum और minimum value का जो sum है वो बताना है ठीक है तो f dash x निकाल लो f dash x निकालेंगे उसमें कितना हो जाएगा यहांसे 4 common निकालके x cube का हो जाएगा 3x square minus 2x minus 1 और जब इसका factor निकालेंगे f dash x को 0 maximum और minimum के लिए तो यहांसे x के जो values मिलेंगे वो मिलेंगे x equal to 1 और x equal to minus 1 by 3 अब किसी एक पर maximum होगा किसी एक पर minimum होगा वो आप check भी कर सकते हो जैसे यहां पर मैं आएगा minus 1 by 3 और 1 minus 1 by 3 और 1 जब इसका sign scheme देखेंगे 9 scheme देखेंगे इधर में होगा plus minus और plus इसका मतलब है इस point पर क्या होगा maxima और इस point पर क्या होगा मिनिमा ठीक है यानि जो f of minus 1 by 3 जो कि maximum value होगा यह maximum value होगा f of minus 1 by 3 का और इसका value अगर हम लोग निकालेंगे यहां पर में तो जब इसको यहां पर में रख देंगे 4x cube minus 4x square minus 4x तो इसका value आपको मिल जाएगा 20 divided by 27 इसी तरह से अगर f of 1 लिका लेंगे जो कि minimum value होगा f of minimum यानि 4 minus 4 minus 4 यानि minus 4 यानि f of 1 equal to minus 4 इसका sum निकालना है तो sum निकालेंगे तो minus 4 plus 20 divided by 27 और यह minus 108 plus 20 यानि minus 88 divided by 27 यानि sum of maximum and minimum value of fx under the given condition यह matrix के किसमें इसका answer हो जाएगा minus 88 divided by 27 तो थोड़ा सा इसमें calculation है बच्चो कुछ calculation करते रहना पड़ेगा आपको और बाकी इसमें कोई question में difficulty नहीं है ठीक है अगर आप ध्यान से करोगे question को और patiently करोगे question आप से solve हो जाएंगे ठीक है तो question lengthy नहीं है question थोड़ा कैलकुलेटिव है और concept बहुत ज्यादा deep concepts पे सवाल नहीं पूछ रहा है तो चलो हम लोग next question में आते हैं तो dear friend एक और interesting question है हमारे पास में एक matrix A दिया हुआ है 2 3 A 0 where A belongs to real number और इस A matrix को दो matrix के sum में convert किया हुआ है P plus Q जिसमें P आपका symmetric matrix है P कैसा matrix है symmetric matrix है और Q क्या है is Q symmetric matrix Q is is Q symmetric matrix और आपको determinant of Q दिया हुआ है बच्चो 9 determinant of Q कितना दिया हुआ है 9 दिया हुआ है तो आपको बोला जा रहा है modulus of sum of all possible values of determinant P यानि P matrix का जितना भी possible determinants होगा उन सब का जो determinant का value होगा उसका modulus का sum बताना है यानि modulus of sum of all possible values of determinant P तो सबसे पहले क्या करो P और Q में convert करो तो आपको पता है कि A transpose कितना लिखेंगे A transpose लिखेंगे 2, 3, A, 0 और जो symmetric matrix होता है उसको आप लिखते हो half into A plus 80 तो इसको आप लिख दोगे half into A plus 80 कर दो तो 2 प्लस 2 कितना हो जाएगा 4 यह 3 प्लस ए यह भी 3 प्लस ए और यह 0 प्लस 0 ठीक है इसी तरह से Q को लिख देंगे half A minus 80 skew symmetric matrix को लिखने का तरीका होता है और जब आप half करोगे यहाँ पर में skew symmetric matrix के diagonal elements कितना हो जाते हैं 0 होते हैं diagonal elements आपके 0 होते हैं ठीक है तो यह वाला तो 0 हो जाएगा यह भी 0 और यहाँ पर में a minus 80 यानि 3 minus a 3 minus a और यहाँ पर हो जाएगा a minus 3 और आपको determinant of Q दिया हुआ है 9 जब इसको solve करेंगे तो half से multiply करके half into यहाँ पर a minus 3 into 3 minus यानि minus of a minus 3 into 3 minus a यह कितने के बराबर है आपको 9 के बराबर बच्चो यानि यहांसे आपको मिल जाएगा a minus 3 का whole square यानि a minus 3 का whole square यहाँ पर में आपको half है और यहांसे लगाना है जब इसका determinant निकालेंगे तो यहाँ पर में half जो है हर row और column में multiply होगा तो यहाँ पर half into half भी हो जाएगा यानि 1 by 4 क्योंकि जब आप कोई भी matrix को एक number k से multiply करते हो तो उसका determinant निकालते हो तो सारे अगर 2 row है तो दो बार half भार आएगा यानि effectively half into half 4 तो 1 minus 3 का whole square equal to 36 तो यहां से आपको a minus 3 equal to कितना मिलेगा plus minus 6 यानि एक बार a का value मिल जाएगा आपको 9 और a का value हो जाएगा minus 6 plus 3 यानि minus 3 अब जो p matrix से उसका बारी बारी से value देख लेते हैं तो p matrix equal to अब half से multiply कर दो तो यहां पर हो जाएगा 2 कौन सा case लिया case 1 a equal to 9 a equal to 9 ले लिया हम लोग ने तो यहां पर मैं half से divide भी कर दे रहे हैं 2 a equal to 9 3 plus 9 यानि 12 यानि 6 ये 6 और 0 इसका determinant of p कितना हो गया इस case में determinant of p हो गया minus 36 इसी तरह से case 2 a equal to minus 3 अगर a का value minus 3 लेंगे तो p का value कितना आ जाएगा a का value minus 3 लिख लो तो p का value आ जाएगा यह देखो 4 0 यह 0 और 0 और half से divide करेंगे तो divide by 2 तो इसका determinant कितना हो जाएगा determinant of p equal to 0 तो आपको sum of all possible values of determinant p यानि minus 36 प्लस 0 और उसका क्या ले लेना है mod लेना है तो effectively answer कितना आ गया 36 यानि इस question का जो answer आ जाएगा बच्चों that will be equal to 36 first option कौन सा option हो जाएगा first option तो बहुत ज़्यादा difficult सवाल नहीं है basically इसमें आपको तोड़ के दो step करना था उसके बाद में determinant of a निकालना है इसका answer हो गया 36 तो बच्चों इस तरह से हम लोग ने जही मेंस 2021 जुलाई अटेम्ट किया मैट्रीशेस और डिटेमिनेट्स के सारे questions का हम लोग ने detail expression देखा है कुछ questions को मल्टीपल मैथड से भी solve किया तो बच्चों हम लोग session को end करते हैं और आप यह session को like and share जरू कर दो next video हम लोग बोच जल्ड अप्लोड करेंगे thank you my dear friends